देखिए coca cola को एक फार्मासिस्ट जॉन पेम्बर्टन ने 8 मई अठारह सौ छियासी को अटलांटा में बनाया था। वैसे पेम्बर्टन एक फौजी थे, लेकिन फौज में जाने से पहले वह फार्मेसी का काम किया करते थे और फौज में रहने के दौरान वह ड्रग्स का एडिक्टेड हो चुके थे और इसलिए वहां जाने के बाद भी वह फार्मेसी में रिसर्च करते रहे। वो कहते हैं ना कि जिनको अपनी लाइफ में कुछ बड़ा करने की जुनून होता है, वो किसी को रोकने से नहीं रुकते हैं, क्योंकि उनको उस काम को करने के लिए अंदर से खुद ब खुद एनर्जी मिलता चला जाता है और वह तब तक नहीं रुकते जब तक वह अपने लक्ष्य को प्राप्त न कर लें। बिल्कुल ऐसे ही जॉन पेम्बर्टन के साथ भी हुआ था। देखिए, वे फौज में बरसों तक मेहनत किए, लेकिन वे अपने लिए कुछ खास नहीं कर पाए, क्योंकि उनके अंदर भी कुछ बड़ा और अलग करने की जुनून था। देखिए, आगे चलकर जॉन पेम्बर्टन को एक साथी मिला जिनका नाम फ्रैंक रॉबिन था। ये दोनों दोस्त साथ मिलकर एक केमिकल कंपनी शुरू की और फिर पेम्बर्टन यहाँ भी उसी ड्रिंक पर काम करने लगे। आखिरकार जॉन पेम्बर्टन ने अपनी कंपनी में एक तरल पदार्थ बनाया और इन्होंने इस ड्रिंक में सोडा मिलाकर लोगों को टेस्ट करवाया और लोगों को यह ड्रिंक काफी पसंद भी आया था। वैसे इस ड्रिंक में कोरा अखरोट से कोका पत्ती और कैफीन वाले सिरप का नुस्खा मिलाया गया था, जिसके कारण पेम्बर्टन के साथी फ्रैंक ने इस ड्रिंक को coca cola का नाम दिया और इस coca cola drink की शुरुआती कीमत अटलांटा के अनुसार पाँच सेंट प्रति गिलास रखी गई। देखिए, coca cola का Formula पेम्बर्टन के पास अधिक दिनों तक नहीं रह सका, क्योंकि इन्होंने इसके Formula को कुछ महीने बाद अठारह सौ सतासी में तेईस सौ डॉलर में अटलांटा के फार्मासिस्ट बिजनेसमैन आसा ग्रीस कैंडलर के पास बेच दिया। तो कैंडलर ने coca cola की बिजनेस को सफल बनाने के लिए एक तरकीब निकाली। उसने लोगों को इसकी लत लगाने के लिए मुफ्त में इस ड्रिंक को बांटने लगा और फिर उसके बाद लोगों को इस ड्रिंक का ऐसा स्वाद लगा कि यह ड्रिंक पूरे दुनिया भर में फेमस हो गई। देखिए, coca cola की कंपनी पूरी दुनिया के 200 से भी ज्यादा देशों में मौजूद है और इन देशों में तकरीबन 900 से भी ज्यादा प्लांट है। वैसे कहा जाता है कि coca cola की कंपनी आज 4000 से भी ज्यादा तरह की पीने वाली पदार्थ बनाती है, जिसे एक आदमी अगर रोज पीना शुरू कर दे तो इसके लिए उसे 9 साल का समय लग जाएगा।